हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम चंद्रशेखर है और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube channel top class maths पर। और यहां सब कुछ मिलता है आपको टॉप। चलिए यहां पर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और आज के सेशन में आप पढ़ने वाले हैं जो NTPC CBT 2 exam 9 और 10 मई को हुआ था अभी रिसेंटली, उसमें आपके चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अच्छे लेवल के प्रश्न आए थे। सबको डिस्कस कर लेते हैं प्रश्नों को वन बाय वन, ठीक है। करीबन हमने लिए हैं 12 प्रश्न, ओके, और एक एक को सॉल्व करेंगे। अप्रोच रहने वाली है बेस्ट। और जो विद्यार्थी, जो स्टूडेंट 2 3 5 फेज जो एग्ज़ाम होने वाला है 12 जून और से लेकर 17 जून को, तो उसमें जाने वाले हैं, आपको क्या करना है, अच्छे से इन प्रश्नों को करके जाएं जिससे कि आपका एग्ज़ाम 100% निकल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। और उससे पहले आपके लिए एक छोटा सा काम, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, प्रेस कर दीजिए लाल बटन को। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। देखिए आज का पहला क्वेश्चन कैसे करना है मैं अच्छे से समझाऊंगा। तो मैंने ऑर्डर में लिया है, जैसे कि इजी प्रश्न, उससे थोड़े से हार्ड, उससे थोड़े से हार्ड, तो इसको करते हैं। पहला प्रश्न देखो, बड़ा किया जाए। आपसे कहता है एक निश्चित वार्षिक, देख लेते हैं पहले तो स्क्रीन पर आ रहा है क्या? हाँ जी बिल्कुल प्रॉपर आपको दिखाई दे रहा है। एक निश्चित वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर निवेशित एक धनराशि 10 वर्षों में 75% की वृद्धि होती है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ साधारण ब्याज है, यानी कि 10 वर्षों में आपको साधारण ब्याज मिलती है 75%। तो देखिए कैसे करेंगे, 10 वर्षों में आपको साधारण ब्याज मिलती है 75%, कोई भी आपको दिक्कत नहीं है, ओके। फिर आगे देखिए, आपसे पूछा है समान वार्षिक साधारण ब्याज की दर से, दर समान है, एक ही दर है, 6 वर्षों में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो पूछा गया है 6 वर्षों में। अगर आप टैलेंटेड हैं तो आप क्या बना लेंगे, आप ratio बना लेंगे, यानी कि 10 वर्षों का 6 वर्षों से ratio बना लेंगे। कहने का मतलब ratio बनेगा पाँच अनुपात तीन, यानी कि 5 की वैल्यू 75 है तो 3 की वैल्यू कितनी होगी, 5 से कटेगा 75, कितने बार आपने मुझसे कहा 15 बार, 15% बार, 15 रख लेंगे 3 में, 15 रख लेंगे 3 में, और रेट हो जाएगी 45%। यही करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगला प्रश्न आपसे क्या कहने की कोशिश करता है, कहता है 5000 रुपये की कुल धनराशि में दानिश एक भाग को 12% वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर और शेष भाग को 10% वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर निवेश करता है। कहने का मतलब दानिश के हाथ में 5000 रुपये थे, वह इसका एक भाग ए मान लीजिए, दूसरा भाग बी मान लीजिए। एक भाग को 12% की वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर निवेश करता है और शेष भाग को 10% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से निवेश करता है। यदि दो वर्षों में उसके द्वारा प्राप्त कुल ब्याज दस हज़ार बहत्तर के बराबर है। मुझे एक बात बताओ, दो वर्ष में, दो वर्ष में उसको ब्याज कितना मिलता है? सॉरी, एक हज़ार बहत्तर है, दस हज़ार बहत्तर नहीं है। दो वर्षों में एक हज़ार बहत्तर मिलता है, तो एक वर्ष में कितना मिलेगा? आपने कहा मुझसे मिलेगा पाँच सौ छत्तीस रुपये। अब अच्छे से सुनेगा मैं क्या कह रहा हूँ, फोकस करना उस पर। देखिए मुझे एक बात बताइए, इसमें डिस्ट्रीब्यूशन मेथड लगा लें, क्या होता है? मैंने कहा कि दानेश जो पाँच हज़ार रुपये लगा रहा था पहले धन में और दूसरे धन में, जिसमें से पहले पर बारह प्रतिशत दूसरे पर दस प्रतिशत। मुझे एक बात बताइए, पहले धन को ऐसे तोड़ लूँ मैं, दो प्रतिशत प्लस दस प्रतिशत और दूसरा तो दस प्रतिशत है ही। मैं आपसे ये कहूँ कि बी पर मुझे दस प्रतिशत का ब्याज मिलता है और ए पर भी मुझे दस प्रतिशत का ब्याज मिलता है और ए और बी मिलाकर बनते हैं पाँच हज़ार। तो पाँच हज़ार पर दस प्रतिशत का ब्याज मिलता है, तो पाँच हज़ार पर दस प्रतिशत कितना होगा? आपने कहा पाँच सौ रुपये। पाँच हज़ार का दस प्रतिशत पाँच सौ, तो पाँच सौ रुपये ऐसे होंगे जो ए और बी का दस प्रतिशत दस प्रतिशत निकालने के बाद बनते हैं। बचा कितना? छत्तीस रुपये। ये छत्तीस रुपये किसके द्वारा एक्स्ट्रा रुपये मिले हैं? आपने मुझसे कहा कि ए का बचा हुआ है दो प्रतिशत, दो प्रतिशत बचा है, उसी का मान छत्तीस के बराबर है। दो से छत्तीस कटेगा अठारह बार, परसेंट के दो जीरो, यानी कि ये राशि थी अठारह सौ। ओके, तो ये राशि कितनी थी? आपने मुझसे कहा बत्तीस सौ और दोनों मिला के पाँच हज़ार। क्या पूछा है? देखिए पूछा है बारह प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर कितनी धनराशि निवेशित की गई? तो बारह प्रतिशत पर निवेशित की गई अठारह सौ रुपये। ये करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको करना क्या, शेयर कीजिए वीडियो, प्लीज़ शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट दे पाऊँ मैं आपको। अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है। अब प्यारे प्यारे प्रश्न आएंगे। बीस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर तीन वर्ष के लिए और बीस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर समान अवधि के लिए निवेशित एक धनराशि पर प्राप्त ब्याजों का अंतर चार सौ अड़तालीस रुपये है। कहने का मतलब रेट है आपकी बीस प्रतिशत, और ये आपसे कहता है कि तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज कितने साल का? तीन साल का, ओके। और तीन साल का साधारण ब्याज का अंतर दिया गया है चार सौ अड़तालीस रुपये। आपको निकालना क्या है? आपको निकालना है धनराशि का मान। कैसे निकालेंगे? कभी भी आपको तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर निकालना है, मैं शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ, वो यूज करना और सवाल को उड़ा देना। कैसे करना है, कैसे करना है मैं समझाता हूँ आपको। अंतर बताना है डायरेक्टली, देखिए मैं कराता हूँ आपको। यहाँ पॉइंट लगाना, चार लाइन खींचना, परसेंट लगा देना, यही अंतर है। कितने साल का? तीन साल का। कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। ये बीस प्रतिशत आप लिखेंगे तीन बार, क्योंकि तीन साल के लिए रेट है। फिर आपको करना क्या, अच्छे सुनना, पहली बार आप इन तीनों का गुणा कर लेना। कह सकते हैं इसको ए मान लें, इसको बी, इसको सी। पहली बार ए बी सी यानी कि तीनों का गुणा कर लीजिए, आठ हज़ार आ जाएगा। पीछे से भरिए आठ हज़ार, पीछे से भर दिया। उसके बाद क्या करना है आपको, अगला स्टेप ये है, ए का बी से गुणा करना है तो आता है चार सौ, बी का सी से करना है तो आता है चार सौ, और सी का ए से करना है तो आता है चार सौ। चार सौ, चार सौ, चार सौ, बारह सौ, बारह सौ को भरना है दो लाइन छोड़कर पीछे से ज़ीरो ज़ीरो टू वन। जब ऐड करेंगे ना आप तो कितना आएगा, आपने कहा आएगा बारह दशमलव आठ, जीरो मान्य नहीं होता, पॉइंट एट, इसके बाद जीरो मान्य नहीं है, कहने का मतलब बारह पॉइंट आठ प्रतिशत। ये आया है तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर, और जिसकी वैल्यू बराबर है देखिए चार सौ अड़तालीस के। कोई दिक्कत नहीं है। कैसे करेंगे कैलकुलेशन वो आपको मैं बताता हूँ। पॉइंट काटा, जीरो लगाया, परसेंट हटाया, परसेंट के दो जीरो और लगा दिए, एक का मान निकालना वही आंसर है। अगर मैं बात करूँ सोलह से काटूँ तो सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह से काटूँ सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह दूनी बत्तीस, बचेंगे कितने बारह, और सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस। आप आठ से काट लीजिए, वही आपका करेक्ट आंसर होगा एक यूनिट का। आठ तिया चौबीस, बचेगा कितना चार, आठ पंच चालीस, आंसर है इसका पैंतीस सौ, जो कि ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे ही करना जैसे अप्रोच बता रहा हूँ। अगला प्रश्न देखिए, कविता चार हजार रुपये की एक धनराशि सिक्स पॉइंट टू फाइव प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर दो वर्षों के लिए बैंक में जमा करती है। दो वर्षों की अवधि के बाद कविता को प्राप्त होने वाला मिश्रधन क्या है? पहली बात तो साधारण ब्याज का प्रश्न है। मैंने कहा रेट कितनी है, आपने कहा सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट, ये तो एक बरस की है, दो बरस की कितनी होगी क्योंकि ये साधारण ब्याज है, होगी साढ़े बारह प्रतिशत। साढ़े बारह प्रतिशत के साधारण ब्याज की दर से आपको दो वर्षों के बाद मिलने वाला धन निकालना, यानी कि मिश्रधन। आपको पता है ये हुआ आपका ब्याज का पैसा, इसमें मूलधन जोड़ दीजिए, मूलधन होता है हंड्रेड परसेंट, तो मूलधन सौ प्रतिशत, ब्याज का पैसा बना दो वर्ष का साधारण ब्याज का साढ़े बारह प्रतिशत हो जाएगा एक सौ बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत आपका मिश्रधन। किसका? मूलधन का। मूलधन कितना है? चार हज़ार। देखिए परसेंट से जीरो काट लिया, इस पॉइंट से ये कट गया। फाइनली क्या करना है, चार का गुणा कर देना है और आंसर आ जाएगा आपका पैंतालीस सौ। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न कहता है, अच्छे से सुनिएगा, किसी निश्चित धनराशि पर, किसी निश्चित धनराशि पर पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर पर, वार्षिक दर पर तीन सही एक बटे तीन वर्ष, समय क्या है, तीन सही एक बटे तीन वर्ष में प्राप्त साधारण ब्याज समान धनराशि पर बारह प्रतिशत वार्षिक दर पर पाँच वर्ष छः महीने में प्राप्त साधारण ब्याज से अठारह सौ चालीस रुपये कम है। ये साधारण ब्याज का प्रश्न है। कैसे? वह कह रहा है पहली रेट दी गई है पंद्रह प्रतिशत और समय दिया गया है तीन सही एक बटे तीन, तीन सही एक बटे तीन, तीन त्रिका नौ और एक दस, यानी कि मैं कह सकता हूँ दस बटे तीन वर्ष में कितना रेट बनेगा। आपने मुझसे कहा पाँच पचास प्रतिशत, जबकि बारह प्रतिशत की दर से पाँच वर्ष छः महीने यानी कि साढ़े पाँच साल, साढ़े पाँच साल में कितना प्रतिशत ब्याज बनेगा? आपने मुझसे कहा बारह पंजे साठ की जीरो कैरी कितनी छः, बारह पंजे साठ और छः छियासठ, यानी कि बनेगा सिक्सटी सिक्स परसेंट। कोई दिक्कत नहीं, sixty six percent fifty percent से कितना अधिक है? आपने कहा सोलह परसेंट। यही आपसे कह रहा है कि कितना कम या अधिक है। ये कहता है कि ये वाला कितना कम है, तो आपने कहा सोलह परसेंट कम है, इसी की वैल्यू अठारह सौ चालीस के बराबर है। मूलधन निकालना है, सोलह से काट लीजिए, सोलह एकम सोलह बचेगा कितना यहाँ पर, आपने मुझसे कहा दो, सोलह एकम सोलह बचेगा आठ, सोलह पंजे और परसेंट के दो जीरो लगा देंगे, एक का मान आएगा ग्यारह हज़ार पाँच सौ, जो कि ऑप्शन नंबर देख लेते हैं थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न आपसे क्या कहता है, देखिए, कृतिका ने कृतिका ने निधि को 25 प्रतिशत की वार्षिक ब्याज की दर पर चौंसठ हजार रुपये एक वर्ष के लिए उधार दिए हैं, जिस पर ब्याज की गणना अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर की जाती है। निधि द्वारा भुगतान किए जाने वाला ब्याज का पैसा क्या है, मैं आपको समझाता हूँ। पहली बात तो ये जो रेट है ना, ये बारह महीने की है, यानी कि एक वर्ष की है, और एक वर्ष में कितने महीने होते हैं? आपने कहा बारह महीने। ये जो 25 प्रतिशत की वार्षिक ब्याज की दर है, इसका मतलब 12 महीने में आपको देने पड़ते हैं 25 प्रतिशत। जबकि इसमें क्या बोला गया है मैं आपको समझा देता हूँ। बोला गया है कि यहाँ पर ब्याज 12 महीने पर नहीं लगती, 6 महीने पर लगती है। कितने पर? 6 महीने पर। तो यहाँ साइकिल कितनी बनेगी? आपने कहा दो साइकिल बनेगी। अब ये दो साइकिल बनेंगी, किसकी बनेगी? आप मुझे एक बात बताइए, बारह महीने की, बारह महीने की 25 प्रतिशत अदायगी थी तो छः महीने पर लगेगी, तो छः महीने की कितनी होगी? तो आपने मुझसे कहा, आपने मुझसे कहा कि छः महीने की अदायगी होगी, छः महीने की एक बटे दो, यानी कि आधी ब्याज लगेगी, आधी ब्याज लगेगी साढ़े बारह प्रतिशत, साढ़े बारह प्रतिशत, और उसकी साइकिल कितनी होंगी? दो, क्योंकि छः छः महीने, बारह महीने में छः छः महीने की दो साइकिल बनेंगी और रेट हो जाएगी आधी। आधी क्यों हुई है? क्योंकि बारह महीने में लगती है पच्चीस, तो छः महीने पर लगेगी साढ़े बारह, और साइकिल दो के साथ। ओके, निकालना क्या है आपको? निकालना है ब्याज कितनी मिलेगी, चक्रवृद्धि ब्याज। कैसे निकालना मैं आपको समझाता हूँ। साढ़े बारह होता है एक बटे आठ, साढ़े बारह एक बटे आठ। कहने का मतलब कोई भी धन आठ था, पहले साल बाद मिश्रधन हो गया नौ, ऐसे ही फिर आठ से हो गया नौ, क्योंकि आपको पता है ये छः महीने की साइकिल है, छः महीने की साइकिल में धन हो गया है आठ से नौ, अगले छः महीने में आठ से नौ। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। फाइनली आठ का स्क्वायर और नौ का स्क्वायर, यानी कि ये मूलधन और ये हो गया आपका मिश्रधन। मूलधन अगर आपका आठ का स्क्वायर है तो मिश्रधन आपका नौ का स्क्वायर है, और जबकि इनका अंतर ही होता है चक्रवृद्धि ब्याज जो कि निकालना है। अब मैं इसका अंतर करूँ तो ये लग गया A square minus B square, एक बार जुड़ जाएगा, जोड़ने पर आएगा आठ और नौ, आपने कहा सत्रह, और घटाने पर आएगा नौ में से आठ गया एक, तो सत्रह की वैल्यू निकालनी है। पहली बात तो मैं क्लियर कर दूँ, जो भी आंसर होगा वह सत्रह का मल्टीपल होगा, जो भी आंसर होगा सत्रह का मल्टीपल होगा। देखिए ऑप्शन चेक कीजिए कि सत्रह का मल्टीपल कौन सा है, तो सत्रह का मल्टीपल देखिए ये वाला है केवल, तो टिक तो हम यहाँ से भी कर सकते थे, पर करके दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पर मूलधन कितना है हमारा, आठ का स्क्वायर चौंसठ ना, आठ का स्क्वायर चौंसठ ना, और चौंसठ की वैल्यू एक्चुअल में कितनी है, चौंसठ हज़ार, पुटिंग वैल्यू आ जाएगी हज़ार, और जैसे ही आप हज़ार रखेंगे इसमें तो आ जाएगा सत्रह हज़ार, और वैसे भी टिक कर सकते हैं ऑप्शन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, एक निश्चित धनराशि को अठारह प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर एक वर्ष चार महीने के लिए, एक वर्ष में बारह महीने होते हैं और चार महीने अलग से जोड़ लीजिए, सोलह महीने का डाटा दिया है ये सोलह महीने का, यानी कि सोलह महीने के लिए निवेशित किया जाता है। रेट कितनी है वार्षिक, यानी कि बारह महीने की रेट दी गई है, अठारह प्रतिशत, कोई दिक्कत नहीं है। और जबकि समय दिया है यहाँ पर देखिए सोलह महीने, टोटल कितना दिया है सोलह महीने, ओके, जिस पर ब्याज की गणना आठ मासिक चक्रवृद्धि आधार पर की जाती है, यानी कि आठ आठ महीने की। तो मुझे बताइए महीने कितने दिए सोलह, और आपको ब्याज कितने महीने पर निकालनी है आठ। कितनी साइकिल बनेंगी? आपने मुझसे कहा दो साइकिल बनेंगी, दो साइकिल बनेंगी, कोई दिक्कत नहीं। कितनी साइकिल बनेंगी? दो साइकिल। किस रेट पर? मैं बताता हूं आपको। बारह महीने पर आपको चुकता करना पड़ता है अठारह प्रतिशत। यहाँ पर आप जो साइकिल बना रहे हैं वह बना रहे हैं आठ महीने पर, क्योंकि यहाँ पर आठ महीने पर दे है। बारह महीने पर अठारह प्रतिशत, तो आठ महीने पर कितना लगेगा? मैं आपको समझाता हूँ। रेशियो बना लो, तीन का दो का, तीन की वैल्यू अठारह है, छः बार कटेगा तो दो की वैल्यू कितनी होगी? बारह प्रतिशत। यानी कि अगर आठ महीने पर लगती है चक्रवृद्धि ब्याज तो दर अठारह से बारह पड़ी जाएगी। और कितनी साइकिल होंगी? दो। कितनी साइकिल होंगी? दो। ओके, क्यों दो होंगी? क्योंकि टोटल आपके पास सोलह महीना है, आठ महीना आठ महीना दो साइकिल। चक्रवृद्धि आधार पर की जाती है। यदि प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज इतना है तो निवेशित राशि कितनी है? चक्रवृद्धि ब्याज अब कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे इसका आंसर? क्या आप इसमें लगा देंगे? क्या लगा देंगे? वही रेशियो मेथड। यहाँ लिखेंगे मूलधन, यहाँ लिखेंगे मिश्रधन, और बारह प्रतिशत होता है, काटिए चार से तीन बार और सौ पच्चीस बार, यानी कि पहले साल पच्चीस से तीन ब्याज मिलेगा तो अट्ठाईस, अगले साल भी सेम, कहने का मतलब पच्चीस का स्क्वायर अट्ठाईस का स्क्वायर, ये बनना है A square minus B square. चक्रवृद्धि ब्याज आएगी, A square minus B square एक में जुड़ेगा एक में घटेगा, जैसे ही जोड़ेंगे तो फिफ्टी थ्री आएगा और जैसे ही घटाएंगे तो आएगा तीन, और इसी की वैल्यू किसके बराबर है? थ्री एट वन सिक्स। बस रख दीजिए इसमें फिर, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। ऑप्शन दिखाना है इसके, ऑप्शन दिखाइए, ओके, ऑप्शन भी देख लिए। इतना तो मुझे कंफर्म है, इतना तो मुझे कंफर्म है कि यहाँ पर जो भी पुटिंग वैल्यू में रखूँगा वहाँ पच्चीस से गुणा किया जाएगा, और पच्चीस से ये तो नहीं कटता, तो ये नहीं होगा। बाकी हम ट्राई कर सकते हैं, पर हम काट लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, काटना तो पड़ेगा ही। तीन से काटो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन सत्ते और तीन दूनी तिरपन से काटो, तिरपन दूनी एक सौ छः, बचेगा कितना यहाँ पर? आपने कहा बचेगा कितना? इक्कीस, यानी कि टू वन टू, हाँ कट गया ये चार बार, चौबीस बार, चौबीस रख दीजिए इसमें, ये होता है छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस का चौबीस में गुणा करेंगे, चौबीस पंजे एक सौ बीस की जीरो बारह, चौबीस दूनी अड़तालीस बारह साठ जीरो, यहाँ पर छः चौबीस छिंग, आपने कहा एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और छः, यहाँ आगे एक सौ पचास, पंद्रह हज़ार इसका करेक्ट आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट, समझ लेना कॉन्सेप्ट, ये मैं कैसे निकाल रहा हूँ ये समझना है, मेन मुद्दा तो ये है। कहता है, देख लेते हैं क्या स्क्रीन पर आ रहा है, चार हज़ार सात सौ पचास रुपये कितने हैं, चार हज़ार सात सौ पचास रुपये की धनराशि को एक निश्चित वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर साढ़े पाँच वर्ष के लिए निवेशित किया गया है। परिपक्व पर देय धनराशि छः हज़ार आठ सौ चालीस थी, तो भुगतान की गई साधारण ब्याज की वार्षिक प्रतिशत दर क्या है? दर निकालनी है आपको, क्या निकालनी है? दर। मुझे एक बात बताइए, हमसे क्या कह रहा है कि चार हज़ार सात सौ पचास रुपये थे और आपने मिश्रधन साढ़े पाँच वर्षों में चुकता किया छः हज़ार आठ सौ चालीस, क्या मैं मिश्रधन में से मूलधन घटा दूं? आपने कहा हाँ घटा दो, जीरो यहाँ नौ, यहाँ जीरो, यहाँ कितना दो, यानी कि दो हज़ार नब्बे रुपये आए कितने वर्ष में? साढ़े पाँच साल। साढ़े पाँच साल का मतलब ग्यारह का आधा, तो एक साल में निकाल लें, क्योंकि आपको पता है साधारण ब्याज की जो दर निकालनी होती है, साधारण ब्याज की जो दर निकालनी होती है, ऊपर रखते हैं एक साल का ब्याज, एक साल का ब्याज, और नीचे रखते हैं मूलधन और इंटू हंड्रेड कर देते हैं। चलिए, तो एक साल का ब्याज निकालना पड़ेगा, ग्यारह से काटिए, ग्यारह एक कम बचेगा नौ, ग्यारह नब्बे, एक सौ नब्बे, दो से गुणा कर लेंगे, एक साल का ब्याज आ जाएगा तीन सौ अस्सी, आ गया तीन सौ अस्सी। किस पर? मूलधन पर। मूलधन कितना है? Four seven five zero into hundred. काटना है बस, काट लीजिए। किससे काटेंगे? जीरो से जीरो काट लीजिए, फिर और काट लीजिए। किससे काटेंगे? यहाँ पर आप काट लीजिए, इसको मैं ऐसे लिख लूँ, अड़तीस गुणा सौ जीरो जीरो, यहाँ फोर सेवन फाइव, पच्चीस से काटूंगा, पच्चीस से कम पच्चीस बचेगा बाईस, यानी दो सौ पच्चीस नौ बार, पच्चीस से चार बार, उन्नीस से दो बार, दो चौक आठ परसेंट आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर देख लीजिए कौन सा है, ऑप्शन दिखाइए प्लीज़, थर्ड करेक्ट है इसका ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न क्या कहता है, थोड़ा बड़ा दिखाई दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं। राम और दीप्ति में से प्रत्येक आठ हज़ार रुपये की राशि तीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्षों की अवधि के लिए निवेशित करते हैं, यानी कि राम भी करता है और दीप्ति भी करती है।
राम के लिए ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के आधार पर की जाती है, जबकि दीप्ति के लिए ब्याज की गणना आठ महीने मासिक चक्रवृद्धि ब्याज के आधार पर की जाती है। दो वर्षों की अवधि के अंत में दीप्ति को ब्याज के रूप में, ब्याज के रूप में राम की तुलना में कितना राशि अधिक मिलेगा? चलिए ऊपर से दिखाइए। बात यह है राम और बात यह है दीप्ति। राम पर ब्याज लगती है वार्षिक और दीप्ति पर लगती है आठ मासिक। वार्षिक लगती है तो राम की दो साल की साइकिल बनेगी तीस प्रतिशत तीस प्रतिशत, और लगा देंगे इसमें फॉर्मूला तीस और तीस साठ, और यहाँ तीस का गुणा तीस में करेंगे तो आप कहेंगे नौ सौ बटे सौ परसेंट। तो यहाँ ब्याज बनेगी आपकी सिक्सटी नाइन परसेंट। किसकी? राम की वार्षिक तौर पर। अब दीप्ति की बात कर लें। अब दीप्ति की ब्याज जैसी निकालेंगे, आप मुझे बताइए साइकिल कितनी बनेगी? आपके पास टोटल टाइम दो साल है, यानी कि चौबीस महीने। साइकिल बनेगी तीन, साइकिल बनेगी तीन। अब कैसे निकालते हैं रेट, मुझे एक बात बताइए अच्छे से। यहाँ पर दीप्ति के लिए जो वार्षिक दर दी गई थी बारह महीने में उसे चुकता करना था तीस प्रतिशत बारह महीने में, कोई दिक्कत तो नहीं है। मुझे एक बात बताइए, जबकि यहाँ इसको चुकता करना है आठ महीने में, इसके लिए दर क्या बनेगी मैं आपको समझाता हूँ। ratio बना लो, तीन दो, तीन की वैल्यू तीस, दो की वैल्यू बीस, बीस प्रतिशत की दर बनेगी, जिसकी साइकिल कितनी होगी? आपने मुझसे कहा साइकिल होगी तीन, बीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत लगा लीजिए। अभी मैंने शॉर्ट ट्रिक बताई थी, कैसे कैसे अगर पूरा आप निकालते हैं चक्रवृद्धि ब्याज तो मैं कहूँगा बीस बीस बीस, आपने कहा साठ, यहाँ लगाइए दशमलव और चार लाइन खींच लीजिए परसेंट। और इसका मैंने गुणा किया था, ध्यान है आपको पहले सवाल में, बीस गुणा बीस गुणा बीस आठ हज़ार, पीछे से बढ़ते हैं, दो लाइन छोड़ देते हैं, फिर पहले का दूसरे से गुणा चार सौ, चार सौ, चार सौ, बारह सौ, पीछे दो खाने छोड़कर आप भरते हैं बारह सौ। फाइनली यहाँ ब्याज कितनी बनी थी, आपने कहा बहत्तर पॉइंट आठ परसेंट। क्या स्क्रीन पर आ रहा है, देख लेते हैं, क्या स्क्रीन पर आ रहा है बहत्तर पॉइंट आठ परसेंट, बिल्कुल आ रहा है। ये ब्याज बनी थी। तो मुझे एक बात बताइए, राम को ब्याज के रूप में कितना मिलता है या कितना देता है? अच्छा, निवेश किए तो मिलता है सिक्सटी नाइन, और दीप्ति को कितना मिलता है सेवेंटी टू पॉइंट एट। दीप्ति को कितना ज़्यादा मिलता है, घटा लीजिए, मिलता है थ्री पॉइंट एट परसेंट, दीप्ति को ज़्यादा मिलता है। और ये निकालना है किसका, आठ हज़ार का, मूलधन का थ्री पॉइंट एट परसेंट दीप्ति को ज़्यादा मिलता है। दीप्ति को निकाल लेंगे, पॉइंट काटा, जीरो हटा दिया, परसेंट से जीरो हटा दिया, अड़तीस दिया, अट्ठो चौंसठ की चार कैरी छः, आठ दिया चौबीस और छः कितना तीस, तीन सौ चार रुपये दीप्ति को ज़्यादा मिलते हैं। ऑप्शन चेक कीजिए, फोर्थ करेक्ट है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कहता है, देखना अच्छे से, बहुत प्यारा प्रश्न है। जब ब्याज की गणना आठ महीने पर होती है तो अठहत्तर सौ रुपये की धनराशि एक्स प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष में दस हज़ार तीन सौ इक्यासी पॉइंट अस्सी हो जाती है। तो पहले वार्षिक दर निकाल लें, यहाँ जो एक्स प्रतिशत वार्षिक दर है दो वर्षों में इतनी हो जाती है, दो वर्षों में कितनी हो जाती है, one zero three eight one point eight zero. मुझे एक बात बताइए, दो वर्षों में हो तो रही है, पर यहाँ पर आपकी दर किस हिसाब से ली गई है, आठ मासिक। कहने का मतलब मैं आपको समझाता हूँ, यानी कि आपका समय दिया है दो वर्ष का, और दो वर्ष में आपके होते हैं चौबीस महीने, जबकि साइकिल कितनी बनेगी आठ मासिक से, आपने कहा तीन साइकिल बनेगी। अब तीन साइकिल बनेगी, तीन साइकिल बनेगी तो आपको करना क्या पड़ेगा वो मैं आपको समझा देता हूँ। तीन साइकिल का मतलब होता है आपको क्यूब रूट करना पड़ेगा दर निकालने के लिए, क्योंकि यहाँ पर आठ आठ महीने पर लगी है, ठीक है, ओके। तो मैंने कहा, मैंने कहा कि अठहत्तर सौ रुपये हो जाते हैं दस हज़ार तीन सौ इक्यासी पॉइंट अस्सी। कैसे करेंगे, पहले तो इनमें रेशियो बना लेंगे जहाँ तक कटा है, पहले तो जीरो मान ही नहीं होता लास्ट में, पॉइंट हटाएंगे सीधे जीरो लगा देंगे। तेरह पंजे पैंसठ, तेरह छिंग अठहत्तर, छः बार कट रहा है, तेरह से काटिए, तेरह नब्बे, तेरह नब्बे तो ज़्यादा हो जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह सत्ते इक्यानवे, बचेगा कितना बारह, तेरह नब्बे एक सौ सत्रह, बचेगा कितना ग्यारह, तेरह अट्ठे एक सौ चार, बचेगा कितना यहाँ पर सात, और तेरह छिंग अठहत्तर। फिर आप छः से काटिए, वन जीरो जीरो जीरो, छः से काटिए, एक बार एक, तीन बार एक, तीन बार एक, तेरह सौ इकतीस। अब अच्छे से बताइए, मुझे अच्छे से बताइए, कोई भी धनराशि एक हज़ार से तेरह सौ इकतीस हो जाती है, क्लियर? जबकि आप मुझे बताइए साइकिल कितनी है, तीन साइकिल। तीन साइकिल का मतलब है तीन से एक साइकिल पर जाना है, वही रेट होगी आपकी आठ मासिक की। तो आप क्यूब रूट कर देंगे। जैसे ही आपने क्यूब रूट करा, दस से हो गया ग्यारह, और आपका, आपका रेट निकला, आपने कहा एक बढ़ा है दस पर इंटू हंड्रेड, आपका रेट निकला दस प्रतिशत। क्या निकला, दस प्रतिशत। बच्चों अच्छे सुनना, दस प्रतिशत निकला। अब ये दस प्रतिशत निकला है, वह निकला है आठ महीने का।
और जबकि आपको निकालना है बारह महीने का, क्योंकि आपने तो आठ मासिक के तौर से निकाला है। बारह महीने का आठ महीने का कितना है, आपने मुझसे कहा दस प्रतिशत। बारह महीने का कितना होगा, ratio बना लीजिए, दो तीन, दो से कट जाएगा ये पाँच बार और पाँच दिया पंद्रह प्रतिशत। कहने का मतलब आठ महीने का दस प्रतिशत तो बारह महीने का पंद्रह प्रतिशत, और बारह महीने का ही यहाँ पे था एक्स प्रतिशत। एक्स प्रतिशत वार्षिक था तो एक्स का मान आ गया यहाँ पर पंद्रह। एक्स का मान कितना आ गया पंद्रह, मैं रफ कर रहा हूँ इसको, अच्छा क्वेश्चन है। एक्स का मान कितना आ गया, आपने कहा पंद्रह प्रतिशत। एक्स का मान कितना आ गया पंद्रह प्रतिशत। एक्स का मान कितना आ गया पंद्रह प्रतिशत। फिर आगे हमसे कहता क्या है, बढ़ाइए, तो समान धनराशि पर x प्लस पाँच प्रतिशत की वार्षिक दर से एक वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो जाएगा, जबकि गणना अर्धवार्षिक की गई है। तो मुझे एक बात बताइए अच्छे से, यहाँ पर आपको दर लेनी है x प्लस पाँच प्रतिशत, x का मान है पंद्रह प्लस पाँच, बीस प्रतिशत की दर आएगी x की, x की नहीं, जो समान धनराशि पर नई जो दर चाहते हो आप। साइकिल कितनी बनानी है, साइकिल बनानी है छमाही, यानी कि यहाँ पर समय दिया है एक वर्ष और एक वर्ष को अर्धवार्षिक काटना है, यानी कि दो साइकिल बनेंगी। दो साइकिल में होगा क्या, दो साइकिल में होगा क्या, मैं समझा दूं। यहाँ पर ये बारह महीने की है, छः महीने की निकालेंगे तो दस दस प्रतिशत की दो साइकिल बनेगी, दस दस प्रतिशत की दो साइकिल बनेगी और दस दस प्रतिशत से, दस दस प्रतिशत से आपका चक्रवृद्धि ब्याज कितना बनेगा, आपने कहा इक्कीस प्रतिशत, और इक्कीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज बनेगा। किसका निकालना है इक्कीस प्रतिशत, आपने कहा आपको निकालना है मूलधन का, मूलधन था सेवेंटी एट हंड्रेड का, इक्कीस परसेंट निकाल लीजिए, आंसर कितना आएगा, परसेंट से जीरो कट जाएगा, आठ यहाँ चला जाएगा, सात सोलह, सात सोलह तेईस की तीन, कैरी कितनी दो, दो सत्ते चौदह, पंद्रह सोलह, सोलह अड़तीस करेक्ट आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। अगला प्रश्न और लास्ट क्वेश्चन कहता है ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के आधार पर करने पर चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेशित एक धनराशि, जो मूलधन है ना आपका प्रिंसिपल, दो वर्षों में हो जाता है five six one eight zero, जबकि तीन वर्षों में हो जाता है Five nine five five zero point eight zero. यहाँ एक वर्ष का फ़र्क है और आपको पता है जब एक वर्ष का फ़र्क होता है तो ये काम करता है मूलधन का और ये काम करता है मिश्रधन का। तो ब्याज कितनी बनी, आपने कहा घटा लीजिए, घटाने पर आपने पाया पॉइंट अस्सी तो बचेगा ही बचेगा, जीरो में जीरो गया जीरो, पंद्रह में से आठ गया आपने कहा सात, यहाँ कितना बचा चार, चार में से एक गया आपने कहा तीन, यहाँ कितना बचा नौ, नौ में से छः गए तीन। तो इतने की ब्याज मिलेगी किस पर, five six one eight zero पर इंटू हंड्रेड। अब अच्छे से सुनिएगा, मैं पाँच से देखूं तो पाँच छिक्के तीस, देखिए तो लगभग छः बार आ सकता है, तो मैं छः का गुणा करके देख लेता हूँ, क्या छः में गुणा करने पर ये बन रहा है, तो देख लेते हैं, बिल्कुल छः बार कटेगा। छः अट्ठे अड़तालीस की आठ, हाँ कैरी चार, छः कम छः और चार दस की जीरो, हाँ हासिल बची एक, छः छिंग छत्तीस और एक सैंतीस सात, हाँ कैरी कितनी तीन, छः पंजे तीस और तीन तीन, बिल्कुल छः बार कट रहा है, तो छः बार कट रहा है, अच्छे से सुनिएगा, क्लियर, आंसर आ जाएगा छः प्रतिशत। रेट आ गई आपकी छः प्रतिशत। निकालना क्या है आपको, धनराशि निकालनी है, क्या मूलधन। आप मुझे बताइए कि यहाँ पर दो वर्ष में आपको छः प्रतिशत छः प्रतिशत ब्याज देने के बाद आपका धन इतना हो गया है और ब्याज जो दी है चक्रवृद्धि ब्याज दी है, तो चक्रवृद्धि ब्याज के लिए आप निकाल लेंगे छः प्रतिशत प्लस छः प्रतिशत प्लस छः गुणा छः बटे सौ प्रतिशत, आपको चक्रवृद्धि ब्याज देनी पड़ेगी बारह पॉइंट छत्तीस प्रतिशत। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। और जो धन हो गया है तो एक सौ बारह पॉइंट छत्तीस प्रतिशत हो गया है। देखिए दो वर्ष की ब्याज लेकर धन हो गया है छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी, इसका मतलब आपने ब्याज को जोड़ना है। ब्याज कितनी थी बारह पॉइंट छत्तीस, इसमें मूलधन जोड़ लेंगे सौ प्रतिशत और ये धन इतना हो जाएगा। ये जो हो गया है इसका मान फाइव सिक्स वन एट जीरो के बराबर है। पॉइंट काटा दो जीरो लगाए, परसेंट काटा दो जीरो लगाए। फाइनली यहाँ पे देखिए फाइव सिक्स वन एट से ये कट गया दो बार और दो से ये एक लाख कट जाएंगे कितने बार पचास हज़ार, और यहाँ एक की वैल्यू ही मूलधन को दर्शाता है और आंसर आपका ऑप्शन सेकंड है। और ये हुआ आपका सभी प्रश्नों का सॉल्यूशन। आप अच्छे से देखिए, रिवीजन करना है इसका। Thank you.